मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए जो बिल्कुल फ्री है और मेरे वीडियो को पहले देखने के लिए ये बैल आइकन को दबाना ना भूलिए है लो फ्रेंड्स वेल्कम टु निमाय फुरिस्तान मैं निकीता खथारी आज आपके लिए लाई हूं के खीर और इसको मराठी बोलते है मारस्ट्राइब की फेमस देश है डाज़र से इसको बोलते गवाजया खीर ये खाने में बहुत टेस्टी है नॉर्मल खीर के कंपार मे यह बहुत जादा स्वाधिस्ट और टेस्टी होती है आप इसे जरू ट्राइ करिए इस आप मेरे चैनल में न्यू है तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना भी ना भूलिए इसके लिए मैंने 250 ग्राम वन कप गिहू लिया है इसको मैंने राद बर भिगो के रख दिया है दैन इसको राद बर भिगोने के बाद इसको मैंने कूकल में चड़ा दिया है और 5-6 विसल सीटी आने के बाद इसको हम एक बाद चैक करेंगे कि अच्छा से हाथ से दब रहे या नहीं दब रहे अगर दब रहे तो मतलब यह गेम रेडी है दूद के दूद म मिल्क यूज किया है और इसको मैंने ग्यास पे लो फ्लिम पे गरम होने के लिए बॉल होने के लिए रख दिया है आप मेरे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए अगर आपको मेरी रैसिपी पसंद आई है तो आप कंटिनूजली स्टर करना यह ध्यान रखना यह सब्सक्राइब करके लिए दो के लिए पुपलकि के लिए अगर में इसमें अएड कर देंगे जो हमने रखने को अखूर में चड़ाए थे इस को हम खीज भी बोल सकते इसको ए हमसे भी तो अटी नी जा ग easy इसमेदे अड़र आ जाए इसमें मिल्क बाकष़ क्रीम है फ्रै अब देख सकते हैं इसमें अच्छा उबाला आ गया है अब मैंने इसमें इसमें अच्छा उबाला आ गया है अब मैंने इसमें 250 g ग्राम्स ऑफ शुगर मेंस 1.5 cup sugar आड़ करिए चीनी आप अपके इसाब से अच्छेस कर सकते हैं अगर आप अगर कम मीठा खाना चायए तो कम भी डाल सकते है और इसरीचा आपटीनूज़ली हमें अंच्टीनीघे करना है जब तक गुमाना है जब तकक पिंदिर मिल्क हमारा 3-4 त का रह जाया अब इसको जितना जादा हुबालेंगे उतना हमारी खीर जादा अब ये दूद भी रिडियो जो गया अब हमारी खीर रेड़ी है सह काने के लिए अगर आप और अच्छी टेस्टी खीर खाना चाहते है तो आप इसे रेफ्रिजरेटर में भी रख सकते हैं तक्यू पर वाज़ीं